Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम बात करेंगे भाई डायरिया में क्या खिलाएं क्या ना खिलाएं। देखो लूज मोशंस की बात चल रही है कि दस्त हो जाते हैं कई बार, तो व्यक्ति कंफ्यूज होता है। कई लोग कुछ कुछ सलाह देते हैं कि भाई ये खिला दो वो खिला दो, तो बहुत ही आसान भाषा में आप समझ जाएंगे आप कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना। तो शुरू करते हैं दोस्तों। देखो डायरिया क्या होता है, आंतों के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। अनहाइजेनिक फूड कंटेंट, पानी वगैरह पी लेने से आंतों में इन्फेक्शन हो जाता है और फिर दस्त वगैरह लग जाती हैं। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि भाई आदमी का जीआई सिस्टम, उसका गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल जो ट्रैक्ट होता है वो इतना कैपेबल नहीं होता, उतना नॉर्मल काम नहीं करता, वो थोड़ा सा स्लो काम करता है, ठीक है। तो उस हिसाब से डाइट दी जाती है। तो सबसे पहली चीज़ तो एक भाई जब लूज मोशन होते हैं तो पानी का लॉस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। पानी की कमी हो जाती है शरीर में, तो उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए सबसे पहली चीज़ तो है कि आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना, और हो सके तो इलेक्ट्रोलाइट के साथ पानी को लें, या कोई भी मार्केट से ओ आर एस ले सकते हैं, या मतलब कि उसमें इलेक्ट्रोलाइट आपको शामिल करना रहेंगे, तो ओ आर एस ले सकते हैं या इलेक्ट्रोल ले सकते हैं। कई तरह के ब्रांड्स आते हैं, मैं इलेक्ट्रोल को यहाँ पे प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, तो कोई भी ले सकते हैं। नहीं मिल रहा तो शक्कर नमक का घोल बना के पिया जा सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की जाए, ठीक है। और प्लेंटली फ्रूट ले सकते हैं, कोई भी जूस ले सकते हैं, ठीक है। जूसेस ले सकते हैं, फ्रूट्स के जूस पी सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है, हर तरह का फ्रूट का जूस आप पी सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि एनर्जी लेवल मेंटेन रहेगा, ठीक है। उसके अलावा नींबू पानी पी सकते हैं। नींबू पानी का कई लोग मना करते हैं, नींबू नींबू पानी पिया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। नींबू पानी में शक्कर डालो, नमक डालो थोड़ा सा, तो वो और ज़्यादा अच्छा है। और पानी की कमी को पूरा करने के लिए आप नारियल पानी भी पी सकते हैं। नारियल पानी is the best source of electrolytes, ठीक है। उसके अलावा चाय पीना है तो दूध के साथ नहीं पीना, ठीक है। अब आदमी के साथ यही होता है कि दस्त भी लग रहा है, डायरिया भी हो रहा है, चाय भी पीना, भैया अस्पताल में भर्ती है आदमी, उसको चाय लेके आ गए पन्नी बांध के, वो गलती नहीं करनी है, चाय नहीं पीना है। पीना भी है, इच्छा बहुत ज़्यादा है तो ब्लैक टी पी सकते हो आप, ठीक है। काली चाय पी जा सकती है बिना दूध की। बिना दूध की बात कर रहे हैं तो दूध को तो अवॉइड ही करना रहेगा, ठीक है, अदरवाइज इन्फेक्शंस बढ़ जाएगा, ठीक है। मैंने बताया आपको उतना सिस्टम अच्छे से वर्क नहीं करता, डाइजेस्टिव सिस्टम ऑलरेडी वीक रहता है, तो इन्फेक्शन बढ़ेगा। तो दूध तो बिल्कुल बंद करना पड़ेगा, दूध मिठाइयाँ ये सब नहीं देना है, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पे डाउट रहता है लोगों को कि भाई छाछ ले सकते नहीं ले सकते, छाछ ले सकते हो, ठीक है। वाटर मिल्क जो होता है, छाछ, मट्ठा जैसे बोल सकते हैं, जो भी आपकी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, तो उसको पिया जा सकता है कुछ मात्रा में, कम मात्रा में। कई लोग उसको दवाई के रूप में पीते हैं कि सिर्फ छाछ ही छाछ पिलाते जाओ, गलत है। छाछ पीना इसलिए ठीक है, आदमी की शरीर में पानी की कमी दूर हो जाएगी, इलेक्ट्रोलाइट्स तो होते नहीं इतना ज़्यादा, और उसको टेस्ट थोड़ा सा बन जाएगा, ठीक है। तो छाछ पिया जा सकता है क्योंकि उसके अंदर उतना ज़्यादा वो आ, क्या बोलते हैं, मिल्क होता नहीं, ठीक है, इतना ज़्यादा उसके अंदर मिल्क कंटेंट नहीं होता, ठीक। दाल का पानी पिया जा सकता है प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए, क्योंकि एनर्जी लेवल ख़त्म हो जाती है, तो आदमी को दाल का पानी दे सकते हैं, ठीक है। और बस ये है।
देखो अब यहाँ पर क्या हो गया क्लियर बात कि आदमी सुबह से उठा तो ब्लैक टी पी ले, उसके बाद थोड़ा बहुत फ्रूट्स का जूस पी ले। अब खाने की बात आती है नाश्ते में तो आप देखो ब्रेड खा सकते हो, बिस्किट खा सकता है आदमी, ठीक है, और हल्का फुल्का दलिया या दाल हल्की फुल्की खा सकता है, खिचड़ी खा सकता है, ठीक है, और इडली सांभर खा सकता है, इडली सांभर ये सब ले सकता है नाश्ते में। दोपहर में लंच टाइम में कोई भी सिंपल सा फूड उसको आप दे सकते हैं जिसमें ऑयल कम हो, मिर्च मसाले कम हो, ठीक है, तो वो आदमी ले सकता है इच्छा से। ड्राई फ्रूट्स की बात की जाए तो ड्राई फ्रूट्स कई लोग सोचते हैं कि यार ड्राई फ्रूट्स खिला दो, काजू बादाम खिला दो, होती कई लोगों की मेंटेलिटी कि कोई भी बीमार हो, कोई कुछ भी बीमारी हो जाए उसमें ड्राई फ्रूट खिला दो। तो ड्राई फ्रूट नहीं खिलाना, उतना आपकी बॉडी हजम नहीं कर पाएगी। हाँ, अगर आप ये चीज़ करते हैं और आपका जो भी मेडिकल ट्रीटमेंट चल रहा है, दो तीन दिन बाद जब आपको थोड़ा आराम मिलता है तो फिर आप ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है। तो टोस्ट, इडली सांभर, सीरा ये सब ले सकता है, कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं, कॉर्नफ्लेक्स जो आता है वो भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। सलाद भी आपको चार पाँच दिन बाद ही लेना, अदरवाइज लोग सोचते हैं ठीक है दस्त वगैरह लग रहा है तो सलाद खिला दो। सलाद क्या है, आपको लेना है लेकिन कुछ दिन बाद लेना, दो तीन दिन बाद, क्योंकि वो इन्फेक्शन बढ़ेगा, फिर सड़ता रहेगा सलाद, पच नहीं पाएगा, तो ये चीज़ है, ठीक है। तो प्लेंटली फ्लूइड आपको मैंने बता दिया कि क्या क्या आप पी सकते हैं, क्या खा सकते हैं। रात के वक्त नॉर्मल रोटी, दाल रोटी खाना है आपको, ठीक है। ये सब ज़्यादा आपको जो भी हैवी फूड्स होते हैं जैसे कि बैंगन की सब्जी, आलू की सब्जी, मसालेदार चिकन मटन, ये सब अवॉइड करना रहेगा, ठीक है, तब जाके ये ठीक हो पाएगा एक्यूट डायरिया, ठीक। और मिर्च मसाले तो बिल्कुल आपको अवॉइड ही करना है। सो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आप समझ गए होंगे कि डायरिया में क्या खाना है क्या नहीं खाना। ये ऐसी डाइट है कि भाई इसमें आपको इलेक्ट्रोलाइट भी मिल जाते हैं, प्रोटीन भी मिल जाता है, एनर्जी भी मिल जाती है, आपका पेट भी भर जाता है और आपका जल्दी रिकवरी भी हो जाएगी, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको ऐसे वीडियो समय समय पर मिलते रहेंगे, क्योंकि मैं डेली वीडियोस डालता हूँ, आपको मिलते रहेंगे। कोई भी वीडियो आपके काम आ सकता है, तो प्लीज़ से सब्सक्राइब जरूर करें। और आप देख रहे थे Gyanear द मेडिकल चैनल, मैं हूँ शिवम, तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।